नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दुष्यन्त कुमार और स्वागत है दोस्तों आपका DK NOLEDGE चैनल में। दोस्तों देखिए, आज काफ़ी दिन के बाद एक वीडियो लेकर आया हूं दोस्तों जो संबंधित है हिंदी से। दोस्तों देखिए, एक हिंदी में जो इंटर क्लास है उसमें एक कहानी जरूर आती है, निश्चित आती है बोर्ड परीक्षा में। तो दोस्तों देखिए, वही कहानी मैं आपके लिए बता रहा हूँ संक्षिप्त रूप से, और आशा करता हूँ दोस्तों आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगी और रटने की आपको कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। तो देखिए बताता हूँ दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कहानी का नाम क्या है। तो दोस्तों देखिए, कहानी की अगर नाम की बात करते हैं तो कहानी का नाम है बहादुर। तो दोस्तों देखिए, बहादुर कहानी का नाम इसलिए है क्योंकि जो उसका प्रमुख पात्र है, जो सेंट्रल पात्र है उसका, उसी का नाम भी बहादुर ही है। यानी बहादुर एक लड़का है जो बारह तेरह वर्ष का है और बारह तेरह वर्ष का लड़का जो है उसी के नाम पर कहानी का नाम भी बहादुर ही है, उसका नाम भी बहादुर है। पहले शुरू में उसका नाम दिल बहादुर होता है, लेकिन बाद में उसका नाम बहादुर हो जाता है। तो मैं संक्षिप्त कहानी आपको बता देता हूं कि किस प्रकार से कहानी है। तो दोस्तों देखिए देखिए जो बहादुर लड़का होता है ये बारह तेरह वर्ष का एक पहाड़ी लड़का होता है। दोस्तों होता क्या है, जब ये अपने घर रहता है, इसके पिताजी युद्ध में मारे जा चुके हैं और माँ ही इसका पालन पोषण करती है। अब देखिए, माँ विभिन्न प्रकार के कार्य करती है, विभिन्न प्रकार के खेतों में कार्य करती है, अपने पशुओं को नहलाती है, उन्हें खिलाती है, इस तरह का उसकी माँ का कार्य था। होता क्या है दोस्तों कि उसकी माँ जो है उसे बहुत मारती पीटती थी और कभी-कभी तो उसकी माँ मतलब ज़्यादा चिढ़ जाती थी क्योंकि वो ऐसे कार्य करता था। उसका एक कार्य था कि दिन में खाना खाया और बाहर को निकल गया, कभी पेड़ों पर चढ़ा, कभी चिड़ियों के घोंसलों को उतारा और तरह तरह की बातें वो करता था, जिससे लगता था कि मतलब ये अच्छा नहीं कर रहा। तो उसकी माँ इस इन बातों से चिढ़ती थी। एक बार हुआ क्या, एक बार उसने पशु चराने के लिए उस लड़के को भेजा और जैसे ही वो पशु चराकर वापस आ रहा था तो एक भैंस जिसे वो उसकी माँ उसे सबसे ज़्यादा प्रेम करती थी, उस भैंस को उस लड़के ने काफ़ी मार दिया। और जैसे ही मारा तो मारने के बाद वो भैंस मतलब घर आई और घर आकर मतलब लड़का पीछे रह गया और घर आकर उसे स्पष्ट हो गया कि इस लड़के ने, अर्थात जो मेरा लड़का है, उसने भैंस को मारा। इसी बात पर उसने मतलब अपने लड़के की काफ़ी पिटाई की। काफ़ी पिटाई करने के बाद उसे वहीं पड़ा छोड़कर, अर्थात जंगल में ही पड़ा छोड़कर वो घर चली गई। ये बात उस उससे सहन नहीं हुई और ये वो रात भर, पूरी रात उसने जंगल में काटा और काटने के बाद घर आता। घर जैसे ही आया उसने चुपके से अपनी माँ की हांडी जिसमें वो घी रखती थी उससे दो रुपए निकाले और जो वो घर से फरार हो गया। यानी घर से ही वो जैसे ही चला गया तो जाता है ये जो क्या कह सकते हैं हमारा गोरखपुर स्टेशन, वहां पहुंच जाता। अब जैसे ही वहां पहुंचता है तो पहुंचने के बाद अब उधर की हिस्ट्री हिस्ट्री सुनिए कि जहां वो पहुंचता वहां क्या होता है। देखिए वहां एक जिसके घर वो बाद में काम करना शुरू कर देता है तो वो मतलब जो मालकिन थी वहां की, वो कहती है काफ़ी दिन से अपने आदमी से कि मुझे नौकर वोकर की ज़रूरत है, मुझसे काम अब नहीं होता, उम्र ज़्यादा हो गई। तो उसका आदमी काफ़ी दिन से कह देता था कि मैं आपके लिए नौकर की व्यवस्था करूंगा। तो वही स्टेशन पर मिल जाता है, उससे पूछता है बहादुर से कि आपका नाम क्या, तो बताता है दिल बहादुर साहब।
तो बोले कि तुम मेरे यहाँ काम करोगे? तो बोला जी बिल्कुल करूँगा। बोले देखो ईमानदारी के साथ काम करोगे और इधर उधर की बातों से आपको कुछ नहीं लेना। हमारे यहाँ जो है जो मतलब आ, क्या कहते हैं जो नौकर वगैरह होते हैं उनके साथ भी ऐसा ही व्यवहार किया जाता है जैसे घर वाले होते हैं। उन्हें खाने के लिए भी वही दिया जाता है जो घर वालों को दिया जाता है। वो राजी हो गया, बोले ठीक है मैं आपके घर यहाँ चल रहा हूँ। अब वो घर चला गया तो दोस्तों वो प्रत्येक कार्य करने लगा, यहाँ तक कि झाड़ू, साफ सफाई और यहाँ खाना बनाने में भी हाथ हाथ बटाने लगा। जो मतलब जिसके वो घर गया था उसकी उसका एक लड़का था जिसका नाम था किशोर, और एक उसकी जो पत्नी थी उसका नाम था निर्मला। और वो ऑफिस चला जाता था, जिस घर, जिस घर वो गया था वो व्यक्ति ऑफिस चला जाता था। निर्मला और किशोर, जो किशोर था वो पढ़ने के लिए कॉलेज जाता था और जो निर्मला थी घर के काम करती थी, उसी का वो हेल्प करता था, जो मतलब उसका ज़्यादातर हेल्प करता था जो घर रहती थी, अर्थात उसकी निर्मला जो मालकिन थी उसकी हेल्प करता था। तरह तरह के काम करता था। खेलने के लिए दोस्तों उसके पास पत्थर थे, कंचे थे, ताश की पुरानी गड्डी थी और कागज की नावें थी। ये चीज़ें वो अपने साथ रखता था। शाम को वो जब सोता था तो पहाड़ी गाना गुनगुनाता था, लेकिन घर वालों को किसी को समझ में नहीं आता था, लेकिन वो ये समझ लेते थे कि ये एक ग्रह यानी जो माता पिता से ये बिछड़ गया है उस गीत को गुनगुनाकर व्यक्त करता, लेकिन वो पहाड़ी भाषा की वजह से समझ नहीं पाते थे, लेकिन ये स्पष्ट हो जाता कि हाँ बात ये कहना चाह रहा है। होता क्या है दोस्तों, काफी दिन हो गए, सभी को उससे काफी लगाव हो गया। वह छोट बड़ी से बड़ी बात को हंस के टाल देता था और किसी भी बात में मतलब नाराज नहीं होता था। लोग यानी जो घर वाले थे सब तरह तरह की उसे बातें कहते कहते डांटते भी, लेकिन वो बुरा नहीं मानता था। एक बार हुआ क्या कि जो लड़का था उसका मालिक का लड़का था जिसका नाम था किशोर, उसने कहा कि तू जो मेरे हर कार्य का ध्यान रखेगा, यहाँ तक कि कपड़े मेरे तू धोगा और उस पर स्त्री यानी प्रेस भी तू ही करेगा और मेरी साइकिल को साफ वगैरह ये सब तू करेगा। तो हुआ क्या दोस्तों, एक दिन ऐसा हुआ कि वो कॉलेज जा रहा था तो उससे साइकिल मतलब साफ करना भूल गया। तो किशोर ने, जो उसका लड़का था मालिक का, उसने काफ़ी पिटाई करी और काफ़ी पिटाई करने के बाद मतलब वो कुछ बोला नहीं, बोला मुझसे गलती हो गई अब कर दूंगा, लेकिन फिर वो माना नहीं, मतलब वो पिटाई से माना नहीं और उसे पिटाई करी काफ़ी। लेकिन फिर क्या वो शाम को नॉर्मल हो गया। और फिर अब होता क्या है कि जैसे वो निर्मला बाहर को जाती थी तो तरह तरह की बातें बढ़ियाई करती थी अपने नौकर की। लेकिन एक बार बाहर उससे सुनने में आया कि मतलब नौकर को अगर मुंह पे चढ़ाओगे तो ये जो इसी तरह से व्यवहार करेंगे, इसलिए जो इन्हें खाना खुद बना के खिलाना चाहिए, अर्थात ये खुद खाना बनाए तो तभी खाएं, ज़्यादा बैठ रहा इन्हें हिलाना नहीं चाहिए, ऐसा लोगों ने बताया। तो निर्मला एक दिन उससे कहने लगी कि मेरे हाथ की पतली पतली नरम रोटी खाते खाते तुझे काफ़ी दिन हो गए, अब रोटी अपने हाथ से बना। उस वो रोटी बनाना जानता नहीं था, वो बोलता था, वो कहने लगा कि माताजी मैं तो घर भी रोटी नहीं बनाता था, मेरी माँ मुझसे कहती थी, यही मुझ इसी बात पर लड़ाई हुई थी।
लेकिन वो बोली कि नहीं, बहुत दिन हो गए तुझे रोटी खाते खाते, अब तू अपने आप बनाएगा। लेकिन जब ज़्यादा ही वो कहने लगी तो बेचारा मोटी जैसी, मोटी कच्ची वगैरह जैसी रोटी उससे बनी, उसने बनाई। तो सभी उसकी रोटियों को देखकर हंसते हैं, लेकिन आ, कोई भी मतलब फिर जो वो रोटी बिल्कुल अपने हाथ से बनाता और हर कार्य करता। होता क्या है दोस्तों कि एक दिन ऐसी घटना घटी कि उसके यहाँ कोई रिश्तेदार आ जाता और रिश्तेदार जैसे ही आया तो रिश्तेदार ने मतलब इधर उधर झांका और जैसा कि मतलब कुछ खोज रहा हो तो घर वालों ने पूछा क्या हो गया, तो उन्होंने बताया कि मेरे यहाँ ग्यारह रुपये रखे थे और पता ना गायब हो गए। तो वहाँ से उस समय जो बहादुर था वो भी गया था, लेकिन बहादुर ने वो रुपए चुराए नहीं थे। तो बोले इस लड़के से पूछ लो, मतलब जो मेहमान आया था उसने कही कि इस लड़के से पूछ लो, ये भी यहीं था। तो मालिक कहता है कि नहीं, ये बहादुर ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी पूछ लो। अब जैसे उसने पूछा कि तुमने पैसे चुराए हैं, तो उसने कही नहीं बाबूजी। उसने कहा सही सही बताना नहीं, मैं आपकी बहुत पिटाई करूंगा। तो बोले नहीं चुराए बाबूजी। तो बार बार कहने के बावजूद उसके मुंह से नहीं निकला क्योंकि उसने चुराए नहीं थे। अब जब ना निकल रहा तो बार बार वो जो मेहमान आया था वो भी धमकाने का कार्य करने लगा कि ये लोग जो चुराने में बहुत एक्सपर्ट होते हैं, तुम इनके बारे में नहीं जानते, तरह तरह की बातें कहने लगा। कहने लगा कि अगर ये ऐसा पैसे वापस नहीं करता तो पुलिस को सौंप दिया जाएगा, तरह तरह की बातें करने लगे। अब बेचारा जब उसने चुराए नहीं तो वो जो मेहमान था बार बार उसे घर से बाहर ले जाता और डराता कि पुलिस को हम तुम्हें दे देंगे, लेकिन जब उसने चुराए नहीं तो वो ना करता रहा। अब होता क्या है दोस्तों कि इन सब बातों को मतलब उसे डांट फटकार मिली और जो घर वाला जो मालिक था उसने भी उसे मारा, और जो उससे पहले जो उसकी पत्नी थी यानी निर्मला, वो भी दो चार थप्पड़ मार चुकी थी, और किशोर ने तो हद ही कर दी। यानी किशोर तो उसे तरह तरह की मतलब गालियां देता, शोर का बच्चा कहता और कामचोर कहता, तरह तरह की बातें कहता था। इन बातों से उसका जो मन था उखड़ गया और एक दिन उसने चुपचाप बिना किसी को बताए, यानी जब जो घर का मालिक था वो कहीं बाहर था, बिना किसी को बताए अपना सारा सामान छोड़कर बिना कुछ लिए मतलब घर से निकल गया। पता चलता है कि शाम को जैसे ही वो घर मालिक आता है, पूछता है कि आज बर्तन कैसे पड़े हैं, साफ सफाई भी नहीं है, कपड़े भी ऐसे पड़े हैं। तो बताती है जो निर्मला मतलब सिर पर हाथ रखकर बैठी थी उसके वियोग में, यानी जो बहादुर चला गया था उसके वियोग में जो हाथ रखकर सिर पर बैठी थी, वो कहती है कि बहादुर चला गया। बोले बहादुर चला गया? कि हाँ चला गया। बोले क्या लेके गया? बोले कुछ नहीं लेके गया, अगर लेके जाता तो मतलब थोड़ा हमें संतुष्टि होती, लेकिन कुछ भी लेकर नहीं गया। बोले वो ग्यारह रुपये? बोले वो ग्यारह रुपये भी नहीं लेके गया, क्योंकि जो रिश्तेदार था मैं उसके व्यवहार को अच्छी तरह से जानती हूँ, वो नाटक कर रहा था, हमें देने की वजह से वो नाटक कर रहा था। और बहादुर एक ईमानदार लड़का था, उसने सभी को, सभी ने उसे पीटा, ये बात उससे बर्दाश्त नहीं हुई और झूठी जो उसे मतलब तरह तरह की बात है उस पर जो लांछन लगाए गए, ये बात है उससे बर्दाश्त नहीं हुई, इसीलिए वो छोड़कर चला गया। तो वो जो मालिक होता है वो देखता है कि एक अरगनी टंगी हुई है, अरगनी पर उसका कपड़ा यानी जो नैकर था वो टंगा हुआ है। वो देखता है नैकर की जेबों में देखता है तो नैकर की जेबों में उसके जो सामान थे यानी पत्थर मिलते हैं, कंचे मिलते हैं, पुरानी ताश की गड्डी मिलती है, और क्या नाम है, नाम मिलती हैं कागज़ की ये चीज़ें, यानी ये भी बेचारा छोड़ कर चला जाता है। और यहाँ तक कि जो उसके जूता थे, जो खुद मतलब जो मालिक था उसके साले के दिए हुए लड़के के थे, वो भी छोड़कर चला जाता, यानी कुछ लेकर नहीं जाता। तो आखिर में दोस्तों ये निष्कर्ष निकल कर आता कि हमें जो है किसी भी नौकर के साथ इस प्रकार के व्यवहार नहीं करना चाहिए। और निश्चित रूप से दोस्तों एक बात जरूर लिख लें, देखिए ये वाली जो मैंने आपको कहानी बताई है, निश्चित कक्षा बारह में बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आती है, तो इसलिए दोस्तों रटने की जरूरत नहीं है। आप भली भांति समझ गए होंगे कि बहादुर कैसा लड़का था, उसका चरित्र चित्रण लिखने के लिए आता है और इस कहानी के कहानी का मतलब सार भी लिखने के लिए आता है। यानी दो तरह से पूछ सकता है, या तो कहानी का सार या फिर दिल बहादुर का चरित्र चित्रण। तो दोस्तों वो किस प्रकार का लड़का था मैंने एक एक पॉइंट्स करके आपको बता दिया, अच्छी तरह से बता दिया। तो आशा करता हूँ दोस्तों बहुत अच्छी तरह से आपको समझ में आ, आ गए होंगे। मिलता हूं दोस्तों अगली वीडियो में इससे भी अच्छी वीडियो लेकर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।